अभी जो है tata steel की तरफ से जूनियर इंजीनियर ट्रेनिंग की 2024 की जो नोटिफिकेशन है ऑफिशियली आउट कर दी गई है जूनियर इंजीनियर के पोस्ट पे, जिसमें कि अच्छी खासी बम्पर वैकेंसी है। सोलह सौ प्लस यहाँ पर पोस्ट के लिए वैकेंसी देखने के लिए मिल रही है, जिसमें कि फ्रेशर कैंडिडेट जो है बिल्कुल एलिजिबल होंगे अप्लाई करने के लिए। डिप्लोमा और बी बी टेक कर रखे हैं तो यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। ऑलमोस्ट सभी ब्रांच के लिए वैकेंसी आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल रही है और एक परमानेंट जॉब्स है, तो जरूर से आप इसमें ट्राई कीजिएगा। सभी साल इसकी वैकेंसी आती है। पिछले साल दो हज़ार तेईस की आई थी जे की, और अभी जो है दो हज़ार चौबीस की वैकेंसी आ चुकी है। जल्दी इसका एग्जाम भी हो जाता है, जल्दी इसका रिजल्ट भी आ जाता है, सभी कुछ। तो सभी कुछ मैं आपको डिटेल्स में इस वीडियो में बताने वाला हूँ, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिएगा। और अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जरूर से एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिनसे कि आने वाली जो भी सारी वैकेंसी की अपडेट होंगी इस चैनल के माध्यम से मिलती रहती है। बहुत सारे नोटिस पीडीएफ जिनका मैं वीडियो नहीं बना पाता तो आपको हमारे Telegram Channel या व्हाट्सअप ग्रुप में देखने के लिए मिल जाता है। सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया, जरूर से ज्वाइन होकर करिएगा। इनकेस लिंक आपको नहीं मिल पाता है तो डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सअप नंबर दिया गया, उस नंबर पर आप एक मैसेज कर दीजिएगा कि ग्रुप में ऐड कर देने के लिए, तो जल्दी वहाँ पर आपको ग्रुप में ऐड कर दिया जाएगा। तो चलिए डिटेल में डिस्कस करते हैं और सभी कुछ आपको एक एक करके बताते हैं। देख सकते हैं ये अभी tata steel की तरफ से ऑफिशियली यहाँ पर जो जेईटी की 2024 की ये एप्लीकेशन है इन्वाइट किया गया, यहाँ पर ऑफिशियली आउट कर दिया गया। टाटा की तरफ से Tata Steel Limited invite application for junior engineer trainee JET 2024 की जो एप्लीकेशन है इन्वाइट कर दी गई है। जो भी कैंडिडेट इसमें एस्पायरेंट से अप्लाई करना चाहते हैं अप्लाई कर सकते हैं। आठ जनवरी आज के डेट से ही इसकी नोटिफिकेशन यहाँ पर आउट कर दी गई है। इसमें यहाँ पर आप देख सकते हैं Tata Steel is looking for young and bright degree या diploma holders in mechanical, electrical, electronics, instrumentation, metallurgy, ceramic, chemical और सिविल इंजीनियरिंग में join as a junior engineer training. तो ये जो है जेई की परमानेंट जॉब्स आपको होने वाली है। इसमें ट्रेनिंग की एक साल की आपको इसमें ट्रेनिंग दी जाती है, उसके बाद आपको इसमें परमानेंट जॉब मिल जाती है। तो जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं जो इसमें डिप्लोमा या डिग्री कर रखे हैं जरूर से इसमें अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर जो मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन यहाँ पर मांगा गया है थ्री या फोर ईयर का अगर आप कर रखे हैं डिग्री या डिप्लोमा, अगर आप डिप्लोमा या बी बी टेक दोनों में से कोई भी कोर्स कर रखे हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर आपका mechanical branch, electrical, electronics, instrumentation, metallurgy, ceramic, chemical, civil, यहाँ से अगर आप कर रखे हैं ये सभी ब्रांच से तो अप्लाई कर सकते हैं। ए आई सी टी या यू जी सी किसी भी रिकॉग्नाइज्ड इंस्टीट्यूट से कर रखे हैं तो यहाँ पर अप्लाई कर पाओगे। और टाटा का अलग से एक यहाँ पर educational Tata technical education centre होता है, इनसे अगर आप किए होंगे तो भी अप्लाई कर सकते हैं। और में करके दिया गया जिसमें कि डिप्लोमा इन इलेक्ट्रॉनिक्स या मेट्रोनिक्स अगर आप कर रखें, R D Tata technical education centre Jamshedpur, Gopalpur, ये सभी से भी अगर आप कर रखें इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स, मेट्रोनिक्स एस ब्रांच में डिप्लोमा, तो आप यहाँ पर अप्लाई कर पाओगे। उसके बाद यहाँ पर दिया गया कि और भी बहुत सारे नोटिफिकेशन है। ये जो नोटिफिकेशन है आपका पैन इंडिया का है, तो इसमें जो है ऑल इंडिया से कहीं से भी अगर आप बिलोंग करते हो तो आप यहाँ पर अप्लाई कर पाओ। और जो है यहाँ पर दो तीन अलग अलग एडवर्टाइजमेंट अलग अलग स्पेसिफाई करके दिया गया है अलग स्टेट के लिए, जैसे कि यहाँ पर आप देख पाओगे ये जो है यहाँ पर आपको पैन इंडिया के लिए आपको देखने के लिए मिलेगा। उसके बाद यहाँ पर जेईटी का जो एप्लीकेशन है यहाँ से स्टार्ट होता है, ये सभी जेईटी का लिए यहाँ पर दिया गया है।
जिसमें कि जो नॉन एम्प्लॉय वार्ड के लिए है, ये आपको सभी जो भी अलग अलग कैंडिडेट हैं, जो फ्रेशर कैंडिडेट है उनके लिए निकाला गया है। जो एम्प्लॉय वार्ड से होता है, जो TATA STEEL में काम कर रहे हैं उन्हीं के लिए होता है। जो नॉन एम्प्लॉय वार्ड से वैकेंसी आती है तो उसमें आप कहीं से भी बिलोंग करते हैं, आप यहाँ पर फ्रेशर हैं बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन जो एम्प्लॉय वार्ड की वैकेंसी होती है उसमें जो TATA STEEL में पहले से काम कर रहे हैं उन्हीं के लिए होता है। तो ये अभी फ्रेशर के लिए है, सभी के लिए वैकेंसी यहाँ पर आउट की गई, जिसमें कि यहाँ पर आप देख सकते हैं ओडिशा, झारखंड और महाराष्ट्र, ये तीन स्टेट का जो एडवर्टाइजमेंट है ये अलग से आउट किया गया है। अगर आप ओडिशा से, झारखंड से और महाराष्ट्र से बिलोंग करते हैं तो ये तीन एडवर्टाइजमेंट है जिसमें आप इस एडवर्टाइजमेंट में अप्लाई कीजिएगा। लेकिन जो पैन इंडिया, यानी कि अगर आप उड़ीसा, झारखंड और महाराष्ट्र को छोड़ करके किसी दूसरे स्टेट से बिलोंग करते हैं तो ये पैन इंडिया वाले में अप्लाई कर सकते हैं। इसमें ऑल इंडिया से कहीं से भी बिलोंग करते हैं तो अप्लाई कर पाएंगे। लेकिन जो उड़ीसा, झारखंड और महाराष्ट्र का है तो इसमें जो इस स्टेट से बिलोंग करते हैं वही लोग अप्लाई कर पाएंगे। तो ये सभी एडवर्टाइजमेंट जो है आपको हमारे Telegram Channel पर मिल जाएगा। तो Telegram Channel का लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, या आपको लिंक मिलेगा कमेंट सेक्शन के पिन कमेंट में। उस लिंक पर जैसे ही क्लिक करोगे तो इस तरह का इंटरफेस आएगा। इसमें आप यहाँ पर जो भी सारे लिंक्स दिए गए हैं Telegram Channel का, व्हाट्सअप चैनल का, यहाँ से आप हमसे ज्वाइन हो सकते हैं। व्हाट्सअप ग्रुप का जरूर से ज्वाइन होकर करिएगा। बहुत सारे ऐसे नोटिस पीडीएफ जिनका मैं वीडियो नहीं बना पाता हूँ तो आपको यहीं पर मिल जाती है। यहाँ पर व्हाट्सअप नंबर आपको मिल जाएगा, इस पर क्लिक करोगे तो डायरेक्टली आप हमसे चैट कर पाओगे। तो अगर कोई कन्फ्यूजन डाउट क्वेरी है तो आप हमसे वहाँ से पूछ सकते हैं। और जो पिछले बार की वैकेंसी आई थी TATA STEEL की तरफ से जेटी की 2023 की, उसका अगर आपको प्रीवियस ईयर पेपर या सैम्पल पेपर चाहिए तो ये सभी मैं आपको टेलीग्राम में प्रोवाइड कर दिया हूँ। तो Telegram Channel से ज़रूर से ज्वाइन होकर करिएगा। और आप लोग वीडियो के कमेंट सेक्शन में आप लोग अगर कुछ चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में आप लोग यहाँ पर कमेंट कीजिएगा कि आपको प्रीवियस ईयर पेपर चाहिए, तो उसके लिए भी मैं आपको ज़रूर से बता दूँगा। तो वापस आते हैं एडवर्टाइजमेंट पे। यहाँ पर ये झारखंड का एडवर्टाइजमेंट है, तो झारखंड से जो बिलोंग करेंगे वो लोग इसमें अप्लाई कीजिएगा। जो पैन इंडिया के कैंडिडेट अलग आप अलग स्टेट से बिलोंग करते हैं तो आप पैन इंडिया वाले में अप्लाई कीजिएगा। यहाँ पर सभी जो यहाँ पर दिया है, जैसे डोमिसाइल में यहाँ पर देख सकते हैं स्टेट ऑफ झारखंड, तो ये स्टेट ऑफ जो झारखंड से बिलोंग करेंगे वही लोग अप्लाई कर पाएंगे। बाद बाकी जो भी इसमें इंस्ट्रक्शंस है सभी सेम है। तो मैं आपको पैन इंडिया वाला दिखाता हूँ और बताता हूँ, और बाद बाकी जो भी इन्फॉर्मेशन है सभी में सेम दिया। तो इसमें जो भी इन्फॉर्मेशन दी गई है सभी मैं आपको बारी बारी से एक एक करके बता रहा हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पैन इंडिया वाला है, जिसमें कि अगर किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हो तो आप अप्लाई कर पाओगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की। तो यहाँ पर आप देख पाएंगे candidate in final year of the academic session leading to award of degree या diploma by July 2024 are also eligible to apply. तो सबसे बड़ी बात, जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं जो फाइनल ईयर में या फाइनल सेमेस्टर में और उनका जो डिग्री या डिप्लोमा 2024 के जुलाई तक भी कंप्लीट होने वाली है, तो वो लोग इसमें एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। यानी कि अगर आप पास आउट नहीं भी हुए हैं तो भी इसमें फिल कर सकते हैं और एग्जाम दे सकते हैं।
आपका जो जुलाई 2024 तक आप पास हो जाने चाहिए, ये इसमें दिया गया। उसके बाद नेक्स्ट है कि the selected candidate must submit certificate of completion of degree या diploma by thirty first of August twenty twenty four. तो आपको जब अपना, अगर आप कोई फाइनल ईयर में या सेमेस्टर में है तो उनको इकतीस अगस्त 2024 तक आपको जो भी सर्टिफिकेट है आपको प्रोड्यूस करने होंगे। Training of those selected candidate who fail to their degree या diploma program और are unable to produce the pass certificate by thirty first of August twenty four will be terminated. तो अगर कोई ऐसे कैंडिडेट हैं जो सेलेक्ट हो जाते हैं और इकतीस अगस्त 2024 तक अपना सर्टिफिकेट जमा नहीं कर पाते हैं तो उस केस में उनको टर्मिनेट कर दिया जाएगा। तो ये चीज़ आप समझ गए होंगे। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर मार्क्स की, तो जिसमें कि जनरल कैंडिडेट जो भी होंगे मेल कैंडिडेट उनका मिनिमम सिक्सटी परसेंट मार्क्स से आप पास होने चाहिए। जनरल कैंडिडेट मेल कैंडिडेट हैं मिनिमम सिक्सटी परसेंट से पास होने चाहिए। फीमेल कैंडिडेट जो जनरल में आएंगे फिफ्टी फाइव परसेंट से पास होने चाहिए। इसमें जो है आपको ओनली आपका S C S T category को रिजर्वेशन मिलता है और ट्रांसजेंडर को मिलता है। ये गवर्नमेंट की वैकेंसी तो है नहीं, आपको tata steel की तरफ से प्राइवेट है लेकिन परमानेंट होती है इसमें। तो इसमें जो है एस सी एस टी को और ट्रांसजेंडर को ओनली आपको मिलती है रिजर्वेशन। बाद बाकी जो भी कैंडिडेट आप हैं, अगर आप एस टी ओ बी सी से आते हैं, ई डब्ल्यू एस से आते हैं, सभी आपको जनरल कैटेगरी में आएंगे। तो ये चीज़ जरूर से ध्यान रखिएगा। आप फॉर्म फिल करते टाइम भी अगर आप एस सी एस टी और ट्रांसजेंडर में नहीं आते हैं तो आप जनरल कैटेगरी में ही फॉर्म फिल कीजिएगा। बात करते हैं यहाँ पर एज लिमिट की, तो आपका जो एज है यहाँ पर दिया गया जनरल मेल और फीमेल कैंडिडेट के लिए आपका जो डेट ऑफ बर्थ है एक जनवरी उन्नीस सौ निन्यानवे से लेकर के एक जनवरी दो हज़ार सात के बीच में लाई करना चाहिए। और जो ट्रांसजेंडर या S C S T community से इनके लिए यहाँ पर एक जनवरी उन्नीस सौ छियानवे से एक जनवरी दो हज़ार सात के बीच में आपका डेट ऑफ बर्थ लाई करना चाहिए। तो ये एज लिमिट हो गया। अब बात करते हैं यहाँ पर ड्यूरेशन ऑफ ट्रेनिंग की, तो ट्वेल्व मंथ की आपकी इसमें ट्रेनिंग होगी, एक साल की ट्रेनिंग पीरियड होगी। उसके बाद यहाँ पर आपको परमानेंट जॉब मिल जाएगी। ये परमानेंट जॉब्स है, आपको ये एक साल की ट्रेनिंग पीरियड होती है, उसके बाद आपका इसमें परमानेंट होता है। मिनिमम फिजिकल स्टैंडर्ड्स भी आपको मेंटेन करने होंगे, जिसमें कि हाइट जो है आपका 152 सेंटीमीटर होना चाहिए और गर्ल्स कैंडिडेट के लिए 142 सेंटीमीटर होना चाहिए। एक्सपेंशन ऑफ चेस्ट जो है आपका 5 सेंटीमीटर होना चाहिए, वेट 45 केजी होना चाहिए और गर्ल्स कैंडिडेट के लिए 40 केजी होना चाहिए। तो ये चीज़ इसमें मैंडेटरी होता है। आई साइट जो है सिक्स बाई सिक्स का होना चाहिए, both with eye glasses, power of glasses plus minus four point zero maximum और कलर विजन नॉर्मल ये होना चाहिए। उसके बाद बात करते हैं इसमें स्टाइपेंड की, तो इनिशियली जब आपको इसमें ज्वाइनिंग होगी तो इनिशियली आपको जब भी ट्रेनिंग पीरियड होगी सोलह हज़ार पाँच सौ इकतीस रुपये आपको पर मंथ मिलेगी। और इसमें दिया गया जो per month during their training period free hostel accommodation with food, ये जो आपका खाना रहना ट्रेनिंग के दौरान आपको और आपको इनके द्वारा दिया जाएगा। और जब आपका ट्रेनिंग खत्म हो जाएगा तो उसके बाद आपको खुद से अरेंज करना होगा और या इनके द्वारा क्वार्टर भी यहाँ पर दिया जाता है। तो ये चीज़ आपको यहाँ पर पढ़ सकते हैं ट्रेनिंग के दौरान, या इसमें आपको इनके द्वारा इनके द्वारा ही आपको जो खाना रहना पीना सभी कुछ इनके द्वारा दिया जाएगा। बात करते हैं यहाँ पर एम्प्लॉयमेंट एंड प्लेसमेंट का। On successful completion of training the selected candidate will be consider for employment placement. The candidate may be placed at any location of Tata Steel और any of its group company of और सब्सिडरी कंपनी। तो जब आपका ट्रेनिंग खत्म हो जाएगा तब आपको tata steel के कहीं पर भी पोस्टिंग आपको मिल जाएगी परमानेंट जॉब की।
उसके बाद यहाँ पर दिया गया कि B O P T registration, selected candidate will be registered with the board board of practical training eastern region for one year under apprenticeship amendment act 1973 subject to their eligibility. तो ये आपको रजिस्ट्रेशन करने होंगे। कैसे इसको अप्लाई करना है तो सबसे पहले आपको मैं अप्लाई प्रोसेस बता देता हूँ। तो ये टाटा की वैकेंसी और ऑब्वियसली आपको ये जो टीसीएस के द्वारा है इसका फॉर्म फिल करवाया जाएगा और इसी के द्वारा आपका एग्जाम्स लिया जाता है। तो इसमें आपको लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उस लिंक पर क्लिक करके अप्लाई कर सकते हैं। तो मैं आपका आगे दिखा भी दूंगा कैसे इसको अप्लाई करना है। उससे पहले जो भी इंपॉर्टेंट डेट्स है यहाँ पर बात कर लेते हैं। तो इंपॉर्टेंट डेट जो इसकी 8 जनवरी 2024 से लेकर के 19 जनवरी 2024 के बीच में आप इसको अप्लाई कर पाएंगे। तो ये इसका इंपॉर्टेंट डेट है, जरूर से इसको ध्यान रखिएगा। इसका जो डेट है एक्सटेंड नहीं होता है, तो जो डेट इसमें दी गई है 19 जनवरी, इस डेट तक फॉर्म फिल कर लीजिएगा और इस डेट से पहले आपका जो भी इसमें दिया गया सभी कुछ टाइम पर हो जाता है। 8 जनवरी से लेकर के 19 जनवरी के बीच में आपका यहाँ पर एग्जाम होगा, सॉरी फॉर्म फिल होगा। 12 फरवरी को इसका एडमिट कार्ड रिलीज होगा और इसका जो एग्जाम्स है 18 फरवरी को होगा। जल्द ही रिजल्ट भी आ जाता है एक मंथ के अंदर में। तो सभी कुछ आप हमसे जुड़े रहिएगा, इससे रिलेटेड जो भी अपडेट होंगी इस चैनल के माध्यम से आपको मिलती रहेंगी। चैनल पर एक प्लेलिस्ट होगा tata steel के नाम से, उसमें ऑलरेडी कुछ वीडियोज़ मिलेंगे, उसको आप देख सकते हैं। इसकी जो है लास्ट डेट ऑफ सबमिशन 19 जनवरी 2024 है, इस डेट तक आप इसको अप्लाई कर लीजिएगा। कोई भी हार्ड कॉपी आपको सेंड करने की ज़रूरत नहीं है, आपको इसमें ऑनलाइन अप्लाई कर देने हैं, हो गया। उसके बाद यहाँ पर एप्लीकेशन फ़ी की बात करते हैं तो इसमें जो है सभी कैंडिडेट को पाँच सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ी पे करना होता है। तो ये सभी को, सभी जो भी वैकेंसी आती है सभी बार ये आपको एप्लीकेशन फ़ी इसमें पे करना होता है, तो ये आप कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर दिया गया कि आप जो है इसमें रिक्रूटमेंट प्रोसेस या सिलेक्शन प्रोसेस में किसी भी स्टेज में आप इनएलिजिबल पाए जाते हैं, यानी कि आप इसके लिए एलिजिबल नहीं होंगे, तो उसी टाइम आपका यहाँ पर टर्मिनेट कर दिया जाएगा, आपका कैंसिल, आपका ज्वाइनिंग होने के बाद भी अगर बाद में पता चलता है कि आप इसके लिए एलिजिबल नहीं हैं तो आपको वहाँ पर टर्मिनेट कर दिया जाएगा। उसके बाद यहाँ पर बात करते हैं कि सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहने वाली है। तो इसमें जो है सीबीटी एग्जाम्स होता है और उसके बाद इंटरव्यू होता है एंड मेडिकल एग्जामिनेशन होती है। इस पर मैं एक सेपरेट अलग से वीडियो आपको बताऊंगा कि इस क्या सिलेक्शन प्रोसेस है, कैसा एग्जाम पैटर्न है, कौन कौन से क्वेश्चंस आते हैं, सभी कुछ मैं आपको अलग से एक वीडियो में बता दूंगा। और अगर आपको इनके प्रीवियस पेपर चाहिए तो भी आप कमेंट कीजिएगा इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में, तो मैं आपको ज़रूर से बता दूंगा या आपको सेंड कर दूंगा। तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर से बताइएगा कि आपको इनके जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर हैं चाहिए कि नहीं चाहिए। तो सभी कुछ जो भी मेन इन्फॉर्मेशन था मैंने आपको बता दी। अब बात करते हैं कि इसको अप्लाई कैसे करना है। तो अप्लाई करने के लिए मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसी वेबसाइट का लिंक दे दूंगा, अप्लाई ऑनलाइन के नाम से। उस लिंक पर जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पर एडवर्टाइजमेंट वाले पर क्लिक करोगे तो यहाँ से आप एडवर्टाइजमेंट डाउनलोड कर सकते हैं, जो भी जेईटी की वैकेंसी है। तो यहाँ पर आपको ये सभी स्टेट वाला अलग अलग है और जो पैन इंडिया का है। उसके बाद यहाँ पर अगर आप अप्लाई करना चाहोगे तो एप्लीकेशन वाले लिंक यहाँ पर दिख रहा है, इस पर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर जो एप्लीकेशन दिख रहा है यहाँ से आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। तो जो भी जेईटी की रजिस्ट्रेशन है आप यहाँ पर दिखेगा तो इस पर क्लिक करके आप इसमें लॉगिन कर सकते हैं, रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो यहाँ पर जैसे जैसे जे ई टी 2024 का रजिस्ट्रेशन है तो इस पर आपको क्लिक करना है। तो यही लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा डायरेक्ट। तो उस लिंक पर जैसे ही क्लिक करोगे तो इस तरह का जो टी सी एस का वेबसाइट आप कोई भी वैकेंसी अप्लाई करते हो तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, जो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दूंगा तो अभी इसका लिंक एक्टिवेट नहीं किया गया, 8 जनवरी 2024 से लेकर के ये स्टार्ट होगा। अभी इसका लिंक एक्टिवेट नहीं किया गया, जल्दी एक्टिवेट कर दिया जाएगा तो मैं आपको टेलीग्राम में अपडेट कर दूंगा। इसी लिंक पर क्लिक करके यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आप इस लिंक पर क्लिक करके आप ऑनलाइन जो इसका लॉगिन कर सकते हैं। लॉगिन करने के लिए अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड डाल करके आप यहाँ से सबमिट कर सकते हैं। तो जो भी मेन इन्फॉर्मेशन था इसको कैसे अप्लाई करना है उसके लिए भी मैं एक सेपरेट वीडियो आपको अलग से बना दूंगा, जिसको देख करके आप इसको अप्लाई कर लीजिएगा। तो आई होप आप इसको समझे होंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया और थैंक यू। वीडियो को जरूर से लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं, टेलीग्राम चैनल, व्हाट्सअप ग्रुप और व्हाट्सअप चैनल से ज्वाइन नहीं किया तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, जरूर से ज्वाइन होकर करिएगा। बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं वे जो वीडियो देख करके चले जाते हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो उन लोग से जरूर से रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा, ताकि मेरा भी मोटिवेशन बना रहता है आप लोग के लिए और भी जो भी इंपॉर्टेंट अपडेट आती रहती है मैं बताता हूँ। तो ज़रूर से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को ज़रूर से शेयर कर दीजिएगा।